आज भी ताल टोक के दो बड़े मुद्दों पर हम बहस करेंगे पहली बहस का मुद्दा ये है कि क्या कॉंग्रिस ट्रिपल तलाग दिल पर मुस्लिम महिलाओं को धोका दे रही है और दूसरी बहस शाम 6 बजे कि आतंग पर आर्थिक सर्जिकल स्ट्राइक से क्या पाकिस्ता मुद्दान वाके सुधर जाएगा लेकिन ताल टोक के इस वक्त की बहस इसमुद्दे पर कि क्या ट्रिपल तलाग पर कॉंग्रिस मुस्लिम महिलाओं के साथ द्वोखा कर रही है ये सवाल आज इसलिए क्योंकि ट्रिपल तलाग को सुप्रीम कोट ने सम्वधान के हर कोई ट्रिपल तलाग का विरोध कर रहा है लेकिन ये बात कॉंग्रिस को समझ नहीं आ रही है ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि कॉंग्रिस ट्रिपल तलाग बिल की राह में थोड़ा रोड़ा अटकाने की कोशिश कर रही है लोग सभा से पास होने के बाद कल राज्य इस बाद में ट्रिपल तलाग बिल पास होने वाला है ये कहिए टेबल होने वाला है लेकिन कॉंग्रिस इस बिल पर ना नुकुर कर रही है कॉंग्रिस इस बिल पर और बहस चाती है इसके लिए बिल को सिलेक्ट कमिटी के पास भेजने के पक्ष में भी है सोसिस हमें ये ब के हक की आवाज बुलन नहीं की और अब जब सुप्रीम कोट ने ट्रिपल तलाग को सम्रधान के खिलाब बताया और उसके बाद सरकार कानून लेकर आई तो कॉंग्रेस उसका विरोध भी कर रही है और इसलिए आज ताल ठोक के बहस इनी मुद्दों के इर्दगिद रहने व तो मैंटली टॉर्चर करते हैं तीन बार तलाग तलाग Кहे देने वाले वह जेल कुव नहीं जाना चाहरा ज़ए क्रिपल तलाग के टॉटर के सजा कुवल की नहीं है कुछ पाट्यों Saadisen और सवाल जो ये भी कि आज टिब तलाग के खिलाभ बिल तो क्या कल यूनिफॉर् करूँ उससे पहले जल्दी से एंट रपार्ट और आज फिर बता दू अच्छा खासा बड़ा पैनल इस पर बहुत करने के लिए मौजूद है कर दो अच्छा पैनल इस अच्छासय पार्ट अच्छा लिए नहीं लिए उस्टे सिर्प्राइब। कि वो हमेज़ा चर्चा से भागना चाहते हैं स्टेक होल्डर के सला से भागना चाहते हैं और हमने एक दिन में पास किया दो गंटे में पास किया और हर क्लाज के ऊपर गंटों से दिनों से चर्चा होती है लेकिन यहां पर चर्चा से ज्यादा बिल पास करने में सरकार लगी लिए और इससे डेमाकरसी को बहुत बड़ा नुकसान है नारी स्वाविवान की बात है नारी सम्मान की बात है और इसको किसी धर्म या राधनिती से जोड़के नहीं देखना चाहिए अपनी मुसलिम महिलाओं को उनका हक मिले अधिकार मिले इसी के लिए विल है तो मैं समझ करने का टाइम मिले आप इसको नॉन बेलेबल ओफेंस कर रहे हैं तो वो जब धक्के काएगा हस्बेंड और बेल लेगा वो वाइफ के साथ रिकंसाल करेगा नहीं करेगा और एक मुसलिम महिला कितने महीने बैठी रहेगी मैजिस्ट्रीट को उसका फाइनाशल पर जो है वो कांग्रेस एक कदम आगे बढ़ती है दस कदम पीछे अड़ जाती है खुद कंफ्यूज है कि करें क्या जाये तो जाये कहां यह कोई साधान बिल नहीं है सुप्रीम कोट ने कहा कि त्रिबल तलाक अनकंसिट्यूशनल है और कल कोई इस पर त्रिबल तलाक करे कहां तो हम क्या बोलें गे कि तुमने आपनी कि क्या सुप्रीम कोट मगरर महिलाओं सुविधाब देने के रास्ते के तरीके से और महिलाओं की तकलिफ sect बढ़ा नहीं दे इसका मेंधर है मान्यवर सुप्रिम कोट ने उसमें शुजाव दिया है सरकार को निर्देश दिया है नई खानून के लिए संसद को निर्देश दिया है संसद से अपेक्षिया रखा है जिस जंग से लोक्षभा ने उसको पारित किया राजसभा पी उसको पारित करेगा हमें विश्वास है मैं कानुनमंतिक रूप में एफड़ेट फाइल कराया था कि यह पूरा मामला न पूजा का है न प्राथना का है न इबादत का है न मजहब का है यह मामला है इस मुलकी खवातिनों के इंसाफ का तो मजहब के सलाकों से न देखा जाए वोर्ड बैंक के तराजू पर न तौला करवाऊ उससे पहले इस खबर की विश्वसनियता यानि क्रेडिबिलिटी के बारे में बता दूँ खबर में रिपोर्टर्स मौके पर मौजूद थे हमारे खबर पूरी तरह से पुष्ट है खबरों में विशेशग्यों की राय है इन फाक्ट सारे विशेशग्य यहां अब इस मुद्धे पर बहस करने के लिए आज हमारे साथ जो पैनल में है वो है शाजिया इल्मी प्रवकता है बीजेपी की डिली बीजेपी की उपाध्यक्ष है टीवी पत्रकार रह चुकी है इंफाक्ट आपने कई मर्तबा उनको चैनल पर आंक्रिंग करते हुए देखा होगा इंडिया अगेंस करप्शन मुव्मेंट से फिर उन्होंने अपने आपको जोड़ा बहुत-बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए शाजिया अकिलेश प्रताब सिंग साहाब प्रवकता हैं कॉंग्रस के उत्तर प्रदेश की राजनती में बहुत को इन्होंने हराया था मैं यह आपको बता दू बहुत-बहुत स्वागति सर आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए डॉक्टर रिजवान अहमद भी हमारे साथ जुड़ गया है इस्लामिक स्कॉलर है लखनौ में रहते हैं पेशे से वकील है इस्लामिक मारज लौ में इनक अध्यक्षे केमिस्ट्री के अलावा मानवधिकार विशय में में है मुस्लिम महिलाओं से जुड़े कई मुद्दे उठा चुकी है ताहरा जी स्वागत है आपका मेहमूद पराचा साहब जो की ओल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लौबोर्ट की सदस्य भी है लेकिन सुप्र अधक रह चुके हैं हिंदी और अंग्रेजी में कई किताब लिख चुके इन फैक एक नई किताब अभी अभी सर ने लिखी है उसके बारे में भी आपको आगी बताएंगे लेकिन मौलाना असत खान साहब पलाही जो है हमारे साथ जुड़ गया है इसलामिक स्कॉलर है इसल चुनना है आपका वोट बैंक और चुनना है महिलाओं के अधिकार के लिए मुस्लिम महिलाओं के अधिकार के लिए 32 साल पुरानी आपकी गलती को ठीक करना किसे चुनेंगे आप पिछले कई वर्षों से चलता रहे आप आपका चनल हमें उस पर कुछ नहीं कहना है हर बात में आपको कांग्रेस जब यह मुकंदमा होदा तो भी कांग्रेस इस बिल के साथ थी जज्जमेंट हुआ तो भी कांग्रेस साथ थी जिए दिर लोकसभा में पेश हुआ उस दिर ब Study बी कांग्रेस ने कहा तो यहां फीप चनल में मैंने कह था तहा हम इसके साथ हैं हम के साथ को कुछ संकाई और कुछ सुजाओं आपने कहा कि कांग्रेस और बहत चाहते हैं। लोग सभा में बिलपास kांग्रेस और बहत न हो। यहीं तो है बेजयपी यहीची चाहती है। जो रख दिया जाए लोग आउठा लगएं बाहर जाएं। अे बहँ क सभाव में बिल पास होने का संसर में बिल पास होने का प्रक्रिया है बाद बिना बहस के बिल कैसे पास होगा आप तो बिल पास करने पर बहस पर भी पावंदी लगाना चाहती है और जब कुछ बिल पर तमाम लोगों को कुछ संकाएं हैं संसाएं हैं कुछ सुझाव है तो उ अखिलेश जी अफ़ल तो लोगसबा में फिर कैसे पास हो जाता आप लोगसबा में भी इसे पास ना हूने देते राज्यसवा में आपके पास और विपक्ष के पास बकायदा पूरा नमबर है ऐसे में ये सवाल तो उठना लाज़मी है ना कि आप अगर ये चीज राज्यसवा में चाहते हैं तो लोगसवा में वहाँ पे नियती दिखा देते हैं आप नियत नहीं आपने दिखाई शाज़या इलमी, बहस चाते हैं, बहस से किसी को क्या परेशानी हो सकती है? कुछ चीजों में अगर बदलाव चाते हैं? बिल्कुल देखे, बरदाश की एक इंतहा होती है, और जल्म की एक इंतहा होती है. देश के करोडों ऐसे नागरिक हैं जो मुसल्मान हमारी बहने हैं बच्चियां हैं वो मुन्तजिर हैं एक फैसले की सुप्रीम कौर्ट में छे मेने पहले उन्होंने लड़ाई अपनी बहुत मेहनत से शिदत के संगर्ष के साथ लड़ी और जीती अब यह फर्ज है इस सरकार का और पूरे के पूरे सारी पार्टियों का कि उन ओड़तों को उनका हग दिया जाए उनकी डिग्निटी और उनकी इज्जद उनको वापस दी जाए ऐसी इज्जद के हम बात कर रहे हैं जो कुरान सम्मत है और सम्विधान सम्मत है ऐसे में जरूरी है कि बात को बजाए आए बाए मोडने के स्टैंडिंग कमिटी में जाने के आप बहस कीजिए बहस से कोई नहीं भाग रहा है लेकिन सिर्फ कुछ आकडों के खेल के वज़े से आप उन औरतों को परिशान कर रहे हैं फिर से आप उनको सता रहे हैं और उनके साथ जल्म कर रहे हैं उनको और लड़का कर अधर में क्योंकि इसका मतलब यही है अगर आप सब मानते हैं कि यह गलत है आप डिसकस कीजिए कौन्टम और पनिश्मेंट कौन रोकता है तीन साल नहीं दो साल कीजिए लेकिन स्टैंडिंग कमिटी में देने का मतलब यह है कि शीत काल में यह बिल पास ना हो यानि कि हमारी बहने और जो सिर्फ मुसल्मान बहने नहीं है भाई साब सुन लीजे आप यह देश की नागरिक हैं और देश के संविधान जो बराबर से अधिकार देता है उसकी भी बराबर से हगदार है आप उनको वंचित कर रहे हैं एक बहुत बड़ी चीज से एक से वोट बैंक के तराजू पर तोला जाना चाहिए कि बिल्कुल आपने जो बात उठाई है इसमें को शक नहीं है अगले जी बहुत परिश्ट रेता है चाहे वो जिस पीरिट से कॉंग्रेस हमेशा उसको मानते रही कि मुसलिम अलप संख्यकों का सारे अलप संख्यों को का खाली मुसलिम ही क्यों कहा जाए सबसे ज़्यादा हम सौरक्षक करते हैं लेकि दुर्भाग यही है कि इस मौके पर लोकसवा में या तो समती होती और खुल करके सामने या जा जाते इससे पहले भी कुछ समवाद ऐसा होता और मैं तो कहूंगा कि राहुल गांधी जी जहा भी उठाते तो लगता कि सबके हितों के लिए बात है लेकि राजस्रभा में पुराने कई नेता है वरिष्ट है उनलों को क्या लग रहा है कि इस पर और चर्चा होनी चाहिए तो मुझे लगता है कि संसदी परंपरा में छूट तो है मैं बानता हूं सिलेट कमिटी में जा तो मानने को त्यार कर ले या यह प्राउधान करना चाहते हैं यह बाते यह दि सही धंक से हो लेकिन रुपिकाजी जो आपने उठाया सही बात यह है कि कही ऐसा नहों बीजेपी अब भी गुज़ात में कुछ महिलाओं का वो बड़ी संख्या में मिला है मुसलिम महिलाओं का तो एक वोड्म का इक हिस्छा कोंग्रेस के नहीं आये इसलिए पहली बात ने साल की खुब्र कामने इसकी आपको सब का मुद्दा है में यह समस्ता हूँ की हमारा भाषदेश एक है और एक रहना चाहिए जब हम सारी बाते करते हैं कि हमारे यहां के नियम होना चाहिए सब होना चाहिए कि झेंडा रहना चाहिए सब का एकiqué Sanis ये सारी बाते होना चाहिए पिर हम ये क्यों नहीं करते कि कौमन सिविल कोड राएगे ये एक कानून सब के लिए लागू होना चाहिए हम अलग अलग कानून बनाते हैं एक धर्मा के लिए अलग कानून दुसरे धर्मा के लिए अलग कानून पहले तो ये सारी बाते खतम करन की जरूरत है और इस देश में जब तक कॉमन सिविल कोड एकसेप्ट नहीं किया जाएगा जब तक आएगा नहीं तब तक देश में ऐसे हरे जाद धर्मावाले लोग अपनी मांगे आगे करते रहेंगे ये बंद करने के लिए कॉमन सिविल कोड का एक सबसे अच्छा रास्त जब भीलता है और जो आज रयज आने वाला है तो इसमें सबनी समयत देना चाहिए किसी के खिलाप का नहीं है यह कि देश की हित का जो कल भील अने वाला si को राज्यत 2 सेकंग और बच्टे से लेकिन आपने इस चुछा और आगे पढ़ा दिया आप जो है कह रहे हैं कि एक uniform civil court की ही शुरुवात क्यों न हो जाए ठीक है मैं आगे आपसे इस पर बात करूँगी लेकिन पराचा सहाब अब मामला बहुत आगे जा चुका है मामला इसलिए आगे जा चुका है कि यह इसलाम में वो चाहे Muslim personal law board ही क्यों न हो चाहे वो कुरान ही क्यों न ह है ही नहीं इसका जिकर ही नहीं है इसकी मानिता ही नहीं है लेकिन हम यह ग्रासरूट लेवल पर अब्जर्व करवारे में नाकाम रहे हैं और सबसे ज्यादा मौल भी सबसे ज्यादा Muslim personal law board अब बात आगे बढ़ गी है आप किसी को क्या problem हो सकती है गलत काम कर रहे हो जेल मे जाओगे इस्लामिक शरिया के इसाब से जो consistent standard है सबस्त उलिमाओं का और सबका कोई problem इसमें नहीं होने चाहिए मुझे हैं क्यों हो रही है यह कहने के बाद यह कहना भी जरूरी है अब जब कि बिल लोकसभा से भी पास हो गया है और राजसभा में इसको थोड़ी तकलीफ हा रही है तो हम सरकार से यह निवेदन करना चाहते हैं कि मैंने एक amendment इसमें तीन चार amendment करके मैंने सभी political parties को भी बेजा है और बीजेपी को भी बेजा है सब को भेजा है और सारे personal law board वाले members को भी बेजा है मैं यह चाहता हूं कि यह बिल एक जो historic opportunity आ रही है महिलाओं की में यह है कि तो इसकी सजा कुछ ज़्यादा सखत होनी चाहिए नहीं तो यह नॉन बेलेबल नहीं रहता है बेलेबल हो जाता है दूसरा जो सबसे बड़ी जरूरत है वह महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण की है वह बिल इस बिल में उसकी कोई प्रावदान मजबूत नही है कि वह उसको सारी इंकम ट्रांसफर हो जाए जहां तक इसका यह एक आर्गुमेंट दिया जा रहा है जो कि मुझे बहुत ही खोकला आर्गुमेंट लग रहा है कि अगर वह मर्द जेल में चला जाएगा तो जो उसकी मेंटेनेंस है वह कैसे देगा आज भी महिलाओं को ब और मश्बूत करना चाहिए और मश्बूत किया जाना चाहिए तीन नहीं साथ साल नहीं कि देखिये इंप्रेस करने के लिए और फेमिनिस्ट बनने के लिए आप मेरी वाच नहीं चल लएए मैं कहा दू नहीं साहब दस साल भी नहीं चौदा साल करना चाहिए मैं धरातल से जुड़ा वकील हूँ तो मैं जो फेमिनिस्ट बनने का शौक नहीं है आइ स्पीक प्राक्टिकल देखिए मेरी शुबा शुरू से एक मुझे शक था कि गॉर्मेंट कहीं ऐसा ना करे कि ट्रिपल तरलाक की वैलिडिटी मेंटेन करे लेकिन उसको इलीगल कर दे यानि अगर ट्रिपल तरलाक हुई तो वो तरलाक मानी गई भले हस्बेंट को जेल बेज़ दिया जाए मेरी एक बहुत बड़ी समस्या का समधान उस दिन हो गया था रूबिका जिस दिन ट्रिपल तरलाक को इस बिल में वॉइड माना गया और मैं बड़ा खुश हूँ कि इस वॉइड वर्ड पे उपोजीशन भी कुछ उपोजीशन नहीं कर रहा है तो जब हजमेड अपनी वाइव को ट्रिपल तरलाक देगा वो तरलाक जुडिशल तरलाक या इंडिया की बाशा में तरलाक नहीं होगी मैं नमबर वन इससे बहुत खुश हूँ भाचपा नहीं ये गॉर्मेंट ने बहुत अच्छा कदम उठाया है मैं आज ये बोलता हूँ कि अगर कॉंग्रेस एज़ा उपोजीशन पार्टी इसमें कोई अमेंडमेंट लाना चाहती है जो रीजनेबल हैं तो दोनों पार्टीों को इसमें इगो क्लैश नहीं करना चाहिए और कोई रास्ता निकाल के इस बिल को पास कर देना चाहिए सेलेक्ट कमेटी में नहीं बहजना चाहिए वोल्ड करने के बाद गॉर्मेंट अपना काम कर दिया है भले कानून थोड़ा सा डायली हूट हो जाए लेकिन ये बिल नहीं रुकना चाहिए बिल नहीं रुकना चाहिए तस्नीमा ताहिरा जी सॉरी ताहिरा हसन जी मैं तो बराबर कह रही हूँ कि महिलाओं की जैसे बार-बार आरा पॉलिटीकल पार्टी की बात हो रही है मैं बडी साफ गोई से कहूंगी शाह बानो से की शाह बानों हुआतक मुसल्मान महिलाओं के स्ट्रगल कांतीजा है हमने ए खणा नहीं हुआ तो मुसलिम महिलाओं की अपने जो जो ट्रॉमा था, जो उनकी प्रॉब्लम थी, उसके लिए वक्रों कि ये बाबरिक, इन्हूमन, अन्कॉंस्टिटूशनल, अन्कॉरानिक भी है. तो इसको अकर पस्टनल लॉबोट के हमारे अभी एक साथी बोल रहे थे, महमूसाभ, आप अच्छी अच्छी बात कर रहे हैं, अरे महमूसाभ यही बात आपने पहले कर ली होती, तो यह आपका जो बॉल है, बीजेपी के गोल में क्यों जाता जनाब, उस वक्त तो आप कहा तो ऐसा नहोता, मैं कहती है, मुसल्मान मर्दों को भी समझना चाहिए, कि यह जो कमिया हो रही है, यह मुसलिम पर्सनल लॉबोट की तरफ से हो रही है, उन्हों ने एफिडेविट दिया, जहां हमें कम अखल बताया, आप बताये, महमूसाभ का अंसर मैं लोंगी, आप ज मैं आगे आपसे जवाब लूँगी, आगे आपसे जवाब लूँगी, आपका टाइम भी पूरा हो गया है, लेकिन मुलाना सहाब, मुसलिम पर्सनल लॉबोट की तो गलती है ही, लेकिन अब आया ना उट पहाड के नीचे, आप सब को बढ़िया लग रहा है, अरे आप ज डिबेट को कन्फ्यूज ना करें, पहली एक बात तो सुनिए जो आप अभी लोकसभा और राज्यसभा की बात कर रहें, एक हमारी कंट्री जो है, दुनिया के सबसे लार्जेज डेमोक्रिटिक कंट्री है, और संसद में कोई भी बिल बिना डिबेट के, बिना बहस के पास नहीं होना चाहिए, यह हमारी डेमोक्रिशी के लिए जरूरी है, इसको इस तरह पेश करना, कि दूसरी पार्टियां, मुस्लिम महिलाओं के अधिकारों के खिलाब हैं, और उन गे बिल पास निकराना चाहती है, और स्टेंडिंग कमेटी में बेजना चाहती है, तो उन सु बैंडिंग कमेटी में भेजने की जरूद पेश आ रही है वो क्यों आ रही है देखिए इस बिल से लोग मुस्लिम महिलाओं को हग कम मिलेगा बलके उनके अधिकारों का अधिकार हो जाएगा चुकि घर खराब होंगे जादा जादा आप देखिए कोई भी अपनी बीवी को देता खर्चे नहीं देता बच्चों के लिए इसकूल की फीस नहीं देता तो उसके लिए क्या प्रोवीजन है इस बिल के अंदर अब वो ऐसे करेंगे लोग कि चोड़ देंगे कोई उनके पूछने वाला नहीं होगा बच्चों की जनरेशन खराब होगी यह तो आप घर लिए फूर देंगे ना आप ने बिना मश्वरें के किसी इसलामी और्नाइजएशन से बात के वे आपने ये सौचा कि सब कुछ हमें आता हैं बेतरीं तरीके से बना लेंगे इस बिल को और आपने पैश आपको किस बाद से दिक्कत हो रही है कि और तो तो पैसे देना बंकर देगा अगर्दों को दमका देते कि आप जाओगे जेल के पीछे आगर्ड तरीपल तलाग दे दिये लेकिन आपको तो महिलाओं को अब घर को बनानी के बजाए भर को खराब करने वाद कर रही है। पराचा साहब आप ताहरा जी के सवाल का जवाब दीजिए और उसकी बात कह रही है जितने भी पर्सनल लॉपोड के मेंबर्स हैं पहले तो मैं ताहरा साहब को यह बता दूँ कि अगर वो मेरी पहले के बयान देखेंगी तब भी मैंने यह कहता कि यह पीनल ओफेंस है इसको कोई भी नहीं है नहीं कहता है यह दूज़ाब पूछा जवाब है ना सुनिये सुनिये सेकंद सुनिये सवाल पूचा जवाब है एक सब्सक्त पूचा चुपर हर एक मुस्लिम स्कॉलर ने यह बोला हर एक मुस्लिम स्कॉलर ने यह बोला मुस्लिम स्कॉलर ने इसलामिक स्कॉलर होता है तो आप और कर दीजिए लेकिन वहर्बानी करके इस दिन को मजबूत बनाई आपको और हम को मिलके सब को मुस्लिम महिलाओं को कुछ मिल सके प्रैक्टिकली मिल सके और सब्सक्राइब के तौर पर शाजिया इल्मी आपके सवाल का जवाब देना चाहती है उनको सुननीजे उसके बाद डॉक्टर रिजवान और पराचा साब आप दोनों को मैं दो मिनिट का मौका दूंगी जरा कीज़ें आपके कहना चाहती है और बहुत संक्षिक्त रूप में इस बात कर रखोंगी महमूद पराचा साब की मैं एज़त करती हूँ और उन्हें जो अपना अपका स्टैंड है उनका जो नया स्टैंड है उसके साथ पूरी तरह मुतफिक हूँ उससे पहले हाला की मैं आ बिल्कुल और महमूद पराचा जी ने भी कहा कि ट्रिबल तलाक से कुछ फायदा होने नहीं वाला ऐसे बैन करने के लिए सिर्क दो महीने की महला तोर मिलेगी तो हम लोग लड़ते थे खेर उन्हों ने इस बात को अपनी बदला है बिल्कुल मुझे याद एची तरह से औ के लिए लिए के टिर्स फोरान सब्सक्राइब बिल्कुल साफ़ तरह के लिए को आओ ऐसा मदभ है जिसके अंदर कलरजी नहीं है लेकल इसलामिक स्कॉलर को आप डिलाइं और दिलाइन और रूला उटनी करेंग कि लिए लिए मिली दीर आपतो कहने लिक्त को तरह समजह आदा मिनट a았ा मिनट को अजा था समρना चाहिए एIT 30 से कटना आजाए जी कि लोya चाहिए उधार मुसलिम लौफर पोन जी बात उधार 13 सेकनर की बात है आदा अज़ा इसी कोई चीज कुराम के नाम पर कर रही है जो قुरान के خلاف है मसल्मानों के خلاف है और ओर्टों के खिलाफ है तो सारी के सारी और स्कॉलर्र सबका हक किर हम भी बराबर से स्कॉलर्लर हैं नियसे हैं इतना नहीं कि आपको कोई हमारे पर सुपिरियोरिटी ए अब सब लोग कुरान पड़े हैं मैं अखिलेश जी के पास जाना रही है यह जो आपस में यहां बातचीत हो रही है इसका मतलब यह नहीं है कि कॉंग्रस जो सवालों के घेरे में है वो वहां से बच निकलेगी यह बैस तो बरसों से चली आ रही है इन फैक अब साल बर से उपर हो गया है अब मुझे यह पाने की कोशिश करता रहा है वो शाब बानों का केस भी आपको याद होगा किसके साथ कल खड़े रहें गया कि कल क्या होगा किसी नहीं जाना लेकिन कल के ऊपर आपने पूरी बहस करा डाली तो आप बेतर बता सकते हैं और हमें हशी आ रही है कई बातें इसी की गई जैसे कि आपने कहा कि लोकसभा में जब आस पास हो गया तो रासभा में क्यों बहस करना चाहते हैं तो तब आपके आपके पास नंबर नहीं है संख्याबल नहीं है कोई बात थिहां नहीं पता लोकसभाओ की जब टाइमिंग आप दो ही गंटे बास की रखोगे तो पार्टिंगों को टाइम मिलता हम लोकसभा में भी का था, प्रेस कान्फिर्इश करके का था, हाउस के अंदर भी का था, और अभी हमारे सांसर लेडी का दिखाया उसने भी का था और बच्चों का जब वो तुरंत अरेष्ट हो जाएगा तुम मुआजा का प्राविदान क्या यह सरकार असपस्ट कर दे कैसे मिलेगा या तो अरे वो डर के मारे तराक देगा ही नहीं वो रहवके बेल हो जाएगी तराक अरे तो उसका स्कोपी नहीं आएगा तो शादी भी बच जाएगी और माफ़ा देने का उसका पैसा भी बच जाएगा हम आपके महान मेरी बात होने देंगे मेरी बात अगर सुननी हो तो मैं बोलू हम किसी के महान ग्यान पर प्रस्ण नहीं लगा रहे हैं हमारा जो संका हो लोकसवा में दूर कर दे यह सरकार यह बता नहीं है पार्लमेंट में दूर कर दे तो यह कैसे दोनों चीजे होंगी आप साज उसको तुरंट जेल में डाल दे रहे हैं और तुरंट से आप जो है उसको मुआज़ा और बच्चों को भी मुआज़ा का प्राविधान आपने रखा है परना वाली बच्चों का पार कहना यह है एक सेकिंड डॉक्टर रिजवा देखे देखे यह जी और एक सुझाब भी हम लोग का है अगर कहिए तो वह भी बता दें अच्छा सुझाब भी बता दीजिए चलिए अब उसमें तलाक साबित करने का जिम्मा पत्नी पे है कि हाँ पती ने तलाक दिया हम जो करते हैं जिम्मा पती पे हो कि हमने तलाक नहीं दिया महिला कूपर क्यों हो अब यह दो तीन चीजे हैं बहास में कई चीजे इसमें निकल के आ जाएंगी लेकिन बहास कराने से क्यो बच रहे हैं अच्छे यह तीन पॉइंट है डॉक्टर रिज्वान और पराचा साहब एक सेकंड तीनों पर बताता हूं आप दोनों को वकिली के ऐसियत से सर सुनिये इसको मैं धार्मिक तरीके से नहीं देखना चाहती हूं पॉलिटिकल तरीके से नहीं देखना चाहती हूं मैं इसकी लीगालिटीज को समझने की कोशिश करें इसलिए डॉक्टर रिज्वान और महमूद पराचा आप दो स्क्रीन पर दो-दो मिनिट आपके पहला मिनिट डॉक्टर रिज्वान आपका जी देखिए रुबिका पहली चीज जो अकलेश भाई साब ने बोला कि नॉन बेलिबल अगर ये नॉन बेलिबल होगा तो पुलिस तुरंद अरेस्ट कर लेगी नो ऑन्रबर सुप्रीम कोर्ट के क्लियर डारेक्शन्स हैं कि हस्मेंड वाइफ के मैटर में पता नहीं है मज़े बात करने दीज़ा साब आप मुश्मेरे पीशमेरा बोलिया ना नो सर्थ एक एक मिनट आप पॉलिटिकल अपॉलिटिकल अपॉलिटिकल अपॉलिट आप गुमरा करेंड नो सुप्रीम कोर्ट के डारेक्शन्स हैं कि फोर नाइटी एट ए में या तीन पटा चार में या किसी भी धारा में जब तक वो बहुती संगीन ना हो गई हो पुलिस पहले एफ आई यार करेगी फिर महिला थाने में मेडियेशन करवाएगी जब मेडियेशन फेल होगा उसके बाद इन्वेस्टिकेशन चुरू करेग और उस पे चार्शीट लगाएगी या फाइनल रिपोर्ट लगाएगी पुलिस अरेस मैं दो महिने से बोलना हूँ मैटर मोलियन मैटर में नहीं करती नहीं करती नहीं करती पहली बात दूसरी बात जो मौलाना साब बोल लए थे कि अगर उसने औरत को घर से निकाल दिया तो कौन सा कानून है? मौलाना साब डिबेट के बाद घर जाईएगा. जो इसका पार्ट थ्री है उसका पार्ट थ्री है उसका अठकी नंबर सेवन धारा सेवन जो इसके अंदर है अपरादों का संगे और जमानती होना दंड प्रक्रिया संगिता 1973 में अंतर्विष्ट किसी बात के होते हुए भी इस अधनियम के अधीन दंडनी कोई अपराद उक्त संगिता के अर्थां तरगत संगे और जमानती होग इंचे का दीदरा पढ़किया भी लाया करें पहले सुप्रीम कोट के रूलिंग के चाहिए पराचा साथ आप ने सुना डॉक्ति विजवान ने क्या कहा था और उसके बाद अखिलेश कताव सिंग साहब कौन सा क्लॉस नमर्ट बता रहे हैं पहले मैं शाजिया इलमी साहब को साहबा को यह याद दिलाना चाहता हूँ कि मैं आज भी वही कह रहा हूँ कि अगर ट्रिपल तलाक इन वन गो यानि के तलाक बिदत को सिर्फ गहर कानूनी गोशित किया जाता जैसे सुप्रीम कोट की जैसे अब कमेंना करा करें तो उसका कोई फाइदा सिर्फ साथ दिन नबे दिन से जैड़ा नहीं मिले वारा हूँ मैं बहुझता तुम कहां के हो मैं बहुत एड़ा आदमी हो अब जब सरकार इसको दड़नी अपराद बना रही है जो बात मैं शुरू से कह रहा हूँ तो मैं उसका स्वागत ही कर रहा हूँ इसलिए तो मैं अपनी बात से पलटनी रहा हूँ पहली बात ये दूसरी बात ये कि ज़्यादतर यहाँ पे लोग जो मौझूद है मेरे मित्र जो वकील साहब है उनको छोड़के ये नहीं जानते के महिलाओं के साथ कोट में जाने के बाद कोट में एक अलब प्रकार का अन्याय होता है तो इस एक की जो मैं सिरफ अमेंडमेंट के लिए गुजारिश कर रहा हूँ ये ही कर रहा हूँ कि जो फैनेंशल सिक्योरिटी है वो महिला को दे रहें तो उसके लिए भी उसको पैसे खर्च करने होंगे तो कम से कम 50% तो टोटल महिनों इंटकम का और एसेट्स का मिलना चाहिए ये एक बुन्यादी बाद है और साथ दिन के अंदर मिलना चाहिए ये जब तक बिल में प्रावधान नहीं होगा महिला को जैसे कि अभी डॉक्टर इस्वान साब ने बताया है महिनों जी वारत को आप ऐसे निकाल नहीं सकते हैं अपनी बीवी को पूरा हख है शोहर के घर में रहने का चीजें रखनी बहुत जरूरी है अधर्वाइस इसका कोई फाइदा मुस्लिम महिनाओं को नहीं होगा लेकिन ये लड़ाई हम बाद में भी बाद करके इस बिल को साइड लाइन करने की कोशच तो नहीं कर रहे है बिल में क्या आपके बाद करने बाद हो ही नहीं सकते है रबीनाची आप समझ रहे हैं इस बात को इतना उल्चाद हो सुनिए सुनिए आइडिया क्या है यहां पर लोग जो देख रहे हैं वो भी समझ रहे हैं कि किस सरह से टाइम और खरीद कर बात को भरमित करके नए नए क्लॉजिस लाकर नए ने कंडिशन सरते लाकर और डिरेल करने की और हटने की कोशिच की जारी है ताकि इसमें और वक्त मिले मुझे लगता है बहुती साफ गोई से और नेकी और शराफत के साथ और इंसानियत के साथ हम लोग को एक स्टैंड लेना पड़ेगा भूर जाना पड़ेगा कि हम लोग लोग बाजपा से हैं यो कॉंग्रेस से हैं और कह देना पड़ेगा कि देखिए हम लोग साथ में हैं, इन महिलाओं के लिए हम लोग इस वक्त एक जुट हो जाए, यह मेरी अपील है, बहस आपको कड़नी बहस कीजिए, बहुत अच्छा कानून लाइए, लेकिन इसको ठंडे बस्ते में ना डालिए, इस साल का एंड हो कुए थे, तुमाने सहाब, वो यह कह रहे थे कि उनिफॉर्म सिवल कोड आना चीए, अब यह देखिए, जब एक देश, एक समवधान है, तो योनिफॉर्म सिवल कोड क्यों नहीं है, यह सवाल शिर्फ सेना के नेता ने उठाया है, और अर्विन सावन नहीं सवाल उठाय है, पहले उन्होंने क्या कुछ का है, सुननू मैं और उसके बाद इस वहस को आगे बढ़ाएंगे, सुनिए, हम कहते हैं कि देश का एक ही जंडा, एक ही सविधान, एक ता की बात करते हैं, तो फिर एक ही सविधान है, तो एक ही कानून हो, यूनिफॉर्म सिविल कोड, हमारा सविधानी हमारा, कुरान है, बाइबल है, गिता है, उस सविधान है, शाजे इलमी इस पर आपका क्या रियाक्शन है, आप तो ये बात ट्रिपल तलाग से आगे बढ़ गई है, यूनिफॉर्म सिविल कोड पर आ गई है, देखे, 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 रुबिका जी, आ बात है, आई पी सी को मानते हैं, और चारदन संधिता को मानते हैं, यानि कि से आर पी सी को मानते हैं, लेकिन जानी कि चोरी हुई, ड़केती हुई, किसी ने किसी का लैंड शीना, किसी ने कतल किया, कौन सा कानून हावी है, देश के सम्विधान का कानून हावी है, लेकिन क क्यों जब मुसल्मान औरत के शादी की बाता आती है या की बाताती है या मिंटेनेंज की बाता आती है तो इसलाम खत्रेमें हो जाता है सारे मख़ब खत्रे में हो जाते हैं और उसमें आप अपना यूनिक लगा आते हैं अब बार बार ऐसी बाते करके उल्जारे की बड़ा लंबे बहस और अगली पुरे समयधान में परिवरतन का मुद्दा है जिसमें आपको सबको और ज्यादा बहुमत की भी जरुबत होगी शी उसेना भी रोज रोज अटकाने की बाते करती है बहतर यह है कि पहले ये एक जो जुल्म होता रहा है एक बार मेरा खाले बॉनाद साब को मानना चाहिए कि पहले एक बार कानून को बाद में अमेंडमेंट नहीं हो सकता कोई ऐसा तो नहीं कि उसके बाद अमेंडमेंडमेंट कितने हुए हमारे उसमें भी सब्सक्राइब हो सकता है एक बार लोगों को मैसेज जाना चाहिए नौबत ही नियाना तीन तलाकी आप जो कह रहे हम तो इस पर हैं कि आप ऐसे कड़े का जब आपको मौलूम होता है दस साल सिंगाफुर में क्या हो दस साल की सजाए ड्रावदान हो जाएगा आदमी डरेगा तलाक की नोवत क्यों आती है यह उसके पहले उन्भाप्रोसेस है पहले ट्रिपल तलाग पर तो बहस हो जाए इस पर तो स्टांट लग जाए आप लोगों की और बहस कर लीजिए बात तो ठीक है कि ट्रिपल तलाक की बात है ट्रिफल तिलाक बारे में बात कर रहें हमने तो उसको समर्तन बिया हमारे-पार्टी दिये इन चाहिए एक कानुन के सा actors अमेरिका जाओंगे स्द्रश से क्षे़ों लिए 안ओंड म् me गryुछनूं के लिए या मुस्लिमों के लिए बुद्जिट के लिए स्भ ה morality अलग है थाइलन्ड में जाँँगे तो वहां फुदिष्ट के लिए और बुस्लömों के लिए अलग है। ऐसा नहीं होता है, दुनिया में सब जगे एक कानुन होता है उसल्मानों के लिए अलग कानुन बनाते हो लो जयसा अमारे अभी erzählt I करते हैं कि जगड़े लगाने का आपस में जगड़े करा देने का कुछ तो भी बोल देने का जैसा भी धंकी दे रहे थे कि आइसा नहीं होंगा वह ऐसा हो जाएंगा उसकानूर के रिफकर्चन्स बता रहा था आपको आप उसको धंकी मिले जाए जब तक आप मतलब यह होता हम जानते हैं कि इसके लिए तूठट में जाटी लगेंगी लेकिन हम इसके लिए सभी लोग समर्थन करेंगे इसके यह कामन सिविल कोट की तरफ लेकिन आई नहीं पता कि लोग कमिशन ने यू सीची के ओपर क्या स्टेट नहीं हो नहीं चाहिए यहां पर यूनिफॉर्म सिविल कोट इंप्लिमेंट नहीं हो सकता चूकि इंडिया इस कंट्री ओफ डाइवर्सटी यहां इतने लोग मानने वाले आप मुस्लिम को तो छोड़ दी जाए मैं तो तैयार हूं मैं कहरो लाव सिविल यूनिफॉर्म सिविल कोट का ड्राफट पहले लेकर आप आपके पार ड्राफटी नहीं है और आप खाली हवा में स्पेकूलेशन बात कर रहे हैं कि नए यूनिफॉर्म सिविल तो डाना चाहिए आप अमेरिका की बात कर रहे हैं करने वाले की सजा तो बढ़ी होती है अगर डिवास हो रहा है तो उसके लिए उसके लिए उसके लिए उसके लिए और हिंदू सब्सक्राइब कर रहे हैं क्यों हो रहा है यह उनिफॉर्म सिविल कोड के ना हुने की बज़े से लेकर आए ना आपका लॉग कमिशन कर रहा है यूनिफॉर्म सिविल कोड पॉसिबली नहीं है आप रिपोर्ट उठाके देख लिए अगलेश प्रताप सिंग साब युश् पूछा आपकी तो राय बता दीजिए त्रिपल तलाग पर तो थोड़ी थोड़ी समझ में आ रहे हैं आपकी नियत यूची सी पर भी कह दीजिए अच्छा पहले पहले यह मैं सपस्ट कर दूँ यह ट्रिपल तलाग पर किसी को बहुत कूदने की आव सकताने के लिए सुप्रीम कोड ने किया है कोई दल यह न समझे कि महने किया है और सुप्रीम कोड के निर्देश के बाद यह बिल शह महने बाद लाए है उस पे भी सब लोग कुछ संकाय उसको दूर करने के लिए ओए कि यह लोग तो संबिदान ही नहीं इने सबीन समझे का समधान हो जाए को भी नहीं समझ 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 समयानों के समझ मैं है हर कोई नहीं समझ पाएगा जो मैं बोड़ नहीं क्योंकि मैं RSS क्या काता है वो बता रहा हूं RSS जो कहती है वो तो छोड़ दीजे, कॉंग्रिस क्या कहती है वो बता दीजे ना जो BJP काटा तो आप लोगो लग रहा है बहुत ज्यादा हवा में हम तीर क्यों मा रहे हैं ले आना ना कौट ने कोट गटे जरूं अब पार आने में ववान में लग जाएंगे मैं उनिफर्म सीविल कोड में रफ टी के सर आप ये कह रहा है अभी तो ड्राफ लाईए अभी तो ड्राफ लाईए दस सकेंड चाहिए मुझे दस सकेंड रहे ये उसके बाद हम सोचेंगे ठीक है खिलेज जी ट्रिपल तलाग तो पन्नों पर रहा हूं कि आपके चैनल पर यहां कानून का मजाग बन रहा है पर रहा है बने का मजाग जो कह रहा है वो एक्सपोज हो रहा है सब्सक्राइब और अकिलेश प्रताब सिंग साब आप दोनों जिस क्लॉस पर बहस कर रहे हैं मुझे नहीं आप थोड़ा खुल कर बहस करें नहीं नहीं आप दोनों में से कौन सच्चा कौन जूटा वह अभी आप तो ट्रिपल तराक से आगे बढ़ गई इन सिविल कोड तक चली गई सर आप देश को तो आगे बढ़ना ही पड़ेगा ना कोई एक ही मुद्य पर स्क्रीन रख रही हूं मुझे यह पता है किस क्रॉस को लेकर आप कह रहे हैं पढ़ना नहीं आता और डॉक्टर रिज्वान कह रहे हैं कि भाई मजा कोड़ा है मैं इसको क्लियर करना चाहते हूं अगर बढ़ना चाहते हैं जो मुस्लिम में पर काम कर रहे हैं जिसने जस्टिस वर्मा कमेटी भी गटित हमी लोग के अंदोलन से हुई थी एक मजबूत कानून बना था ऐसे नहीं बना था हमारा ये कहना है कि अगर सिर्फ जेल भेजना इसका सलूशन नहीं है मैं शाजय से भी कहना चाहती हूं कि जेल के बजाए पहले इस पर एक हैवी इनके पर फाइन रखा जाए जब वो रियूस करे अगर पहले रिजवान जी को सुन लीजे लिए तुम्हें आपको बता देता है रहा आप तो शायद सब्सक्राइब लेकर कंफूजन है जरा उससे समझ लें यह बहुत इंपॉर्टन हो जाता है वो बहुत इंपॉर्टर रिजवान समझा रहे थे एक पर फिर से सुन लेते हैं कि कि ने उनको इंपर पर दिया तुम्हें भी समझा रहे हैं रूबिका रूबिका ने सिर्फ डॉक्टर रिजवान जी से रिलेटेड विद मैरेज जिसमें 313 IPCB आती है जबरदस्ती किसी औरत का अबॉर्शन करवाना जिसमें 10 साल की सजा है उसमें भी पुलिस अरेस्ट नहीं करती है पराचा साब से आप पूछ लीजे इफ यूँ वांट तो कंसर्न जब तक आपका मेडियेशन फेल नहीं हो जाता मैट्रेमोनियल डिस्प्यूट्स में पुलिस अरेस्ट नही अर्गोमेंट ओवर है और रुबिका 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 डिका रुबिका रुबिका बदी का। आपने पूरा बिल पढ़ा है बिल की कॉपी नहीं सामने रखी है एक जम नहीं पढ़ा है आपके लिए खबर है आपके लिए खबर है आप तो राद बर इसे पढ़ा जा सकता है बार बार पढ़ा जा सकता है जो भी दिक्कत है जो भी इसको आप लिए चार घंटे बहस होगी वहां इसको या ना बेजा जाए अलोग जी मतलब गते रोद जो है खत्म करने की कोशिशना तो उसको और समय बढ़ा सकते मैंने का पहले भी जब दी चार घंटे ने याप हो सकता चे गंटे कर लिए चर्चा कर लिए और अगले जी बहुत पुराने देता हैं आप आपके लिए गुलाम ने भी आजाद और और कानून वंद्वेंशन का शु अब आप लिए जिसको जिसको सरकार को यह बहुत कर रहे हैं और रहे हैं और यह आपके एक शंका तो दूर करी दी ना सर्ट आपना रहा दे देना हैं अच्छा पराचा साब का यकीन करेंगे ना ठीक है उनका उनका कीज़े एक सुप्रीम कोट की जज्जमेंट है अरनेश कुमार नाम की जज्जमेंट है जो यह कहती है कि साथ साल से कामका यदी अपराद होगा तो पुलिस उसमें अरेस्ट नहीं करेगी सीधे दूसरा सेक्षन 41 कैपिटल के CRPC की है जो यह कहती है कि जब साथ साल से कम या साथ साल तक की सजा वाला कोई भी ओफेंस होगा तो पुलिस सीधे गिरफतार नहीं करेगी बलकि उसके डिटेल में रीजन लिक्के तब देगी तो अगर साथ साल से कम का ओफेंस होता है तो लि अगरे हैं अगरे हैं अगरे अगरे अपने अपने जो बात कर दीए एक बात कर जवाब दीजिए यह परेशान दीजिए तो इसमें जब वो ट्रिपल तलाक को बैंड कर रहे हैं तो दूसरी जो दो तलाके हैं तलाके एहसन और तलाके हसन उसको क्यों निडिफाइन किया गया इस बिल के अंदर कि तलाक देने का तरीका क्या होगा आपने तो तरीका ही नहीं बताया और पा अब जो है वो सुप्रीम कोड कर लें आपका सारा काम सरकारे कर लें तो आप कानून ला रहे हैं और तो आप समझाए ना अपो किसने रुखा आं मौलाना साफ जुम्हें की नमाज के बाद आप जो आप जुम्हें की नमाज की बाद समझाए सारे मर्दों को बिलकुल माम सबसे बड़ा है कि एक बार में ही उसका सवर्थन करने से भारत की करोड़ों महिला उनको रात मिलेगी सबक मिलेगा मैसेज जाएगा तेकि असली चीज तो होता है जो आप चाहे तरम पर कहें समझाए के नाम पर कहें सभाज के नाम पर तो बानिए कि मुसलिम महिलाओं पर जिस तरह से आतंक जरूर निका गोली मारें तलाग न दिये भीना भी उसको जंड़ा उसके उसके उप प्रिपल तलाक एक बार में बोल देना आपको लगता नहीं है कि तो बात की जा रही है तो फिर आप खड़े रही है